आइए बच्चों, मैं आपको पहले वाटर कलर्स के नेम बताती हूँ। देखिए, ये कौन सा कलर है? रेड कलर है। ये कौन सा कलर है? पैरेट ग्रीन कलर। ये कौन सा कलर है? येलो कलर। ये कौन सा कलर है? ब्लू कलर। ये कौन सा कलर है? पिंक कलर। और देखिए, ये कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर। तो मैंने आपको क्या बताया अभी? वाटर कलर्स के नेम। तो आइए अब मैं आप लोगों को, हम लोग वाटर कलर से कैसे बनाते हैं ABCD वो भी बताती हूँ। तो देखिए बच्चों, ये कौन सा कलर है? ये है रेड कलर। ए मीन्स क्या होता है? ए मीन्स होता है Apple. Apple मीन्स होता है सेब। क्या होता है Apple मीन्स? Apple मीन्स होता है सेब। तो देखिए हम लोग ए में कौन से कलर को फिल कर रहे हैं? ए में हम लोग रेड कलर को फिल कर रहे हैं। ए में देखिए हमारा रेड कलर फिल हो गया। ए के बाद क्या आता है बच्चों? ए के बाद आता है बी। क्या आता है ए के बाद? ए के बाद आता है बी। और देखिए ये कौन सा कलर है? Parrot green colour. B means क्या होता है? बी मीन्स होता है बॉल। क्या होता है बच्चों बी मीन्स? बी मीन्स होता है बॉल। बॉल मीन्स होता है गेंद। क्या होता है बॉल मीन्स? बॉल मीन्स होता है गेंद। तो देखिए बी में हमारा कौन सा कलर फिल हो गया? बी में हमारा पैरेट ग्रीन कलर फिल हो गया। बी के बाद क्या आता है? बी के बाद आता है सी। और ये कौन सा कलर है? येलो कलर है। सी मीन्स क्या होता है? सी मीन्स होता है कैट। कैट मीन्स होती है बिल्ली। क्या होती है कैट मीन्स? कैट मीन्स होती है बिल्ली। तो देखिए सी में हमारा कौन सा कलर फिल हुआ? सी में हमारा येलो कलर फिल हुआ। सी के बाद क्या आता है? सी के बाद आता है डी। और ये कौन सा कलर है? ये है ब्लू कलर। कौन सा कलर? ब्लू कलर। तो डी मीन्स क्या होता है? डी मीन्स होता है डॉग। डॉग मीन्स होता है कुत्ता। क्या होता है बच्चों डॉग मीन्स? डॉग मीन्स होता है कुत्ता। तो देखिए डी में हमारा कौन सा कलर फिल हुआ? डी में हमारा ब्लू कलर फिल हुआ। डी के बाद क्या आता है? डी के बाद आता है ई। क्या आता है? ई आता है। और ये कौन सा कलर है? पिंक कलर है। ई मीन्स क्या होता है? ई मीन्स होता है एलिफेंट। क्या होता है बच्चों ई मीन्स? ई मीन्स होता है एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। क्या होता है एलिफेंट मीन्स? एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। तो देखिए ई में हमारा कौन सा कलर फिल हुआ है? ई में हमारा पिंक कलर फिल हुआ है। ई के बाद क्या आता है? ई के बाद आता है एफ। क्या आता है? एफ आता है। और देखिए ये कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर है। तो ऑरेंज कलर से हम लोग एफ को कलर करेंगे। एफ मीन्स होता है फॉक्स। फॉक्स मीन्स होता है लोमड़ी। क्या होता है फॉक्स मीन्स? लोमड़ी होता है। एफ के बाद क्या आता है बच्चों?
एफ़ के बाद आता है जी। क्या आता है? जी आता है। और देखिए कौन सा कलर है? रेड कलर है। तो रेड कलर से हम लोग जी को कलर करेंगे। जी मीन्स क्या होता है? जी मीन्स होता है ग्रेप्स। क्या होता है बच्चों जी मीन्स? जी मीन्स होता है ग्रेप्स। ग्रेप्स मीन्स होता है अंगूर। क्या होता है ग्रेप्स मीन्स? ग्रेप्स मीन्स अंगूर होता है। तो देखिए जी में हमारा कौन सा कलर फील हुआ है? जी में हमारा रेड कलर फील हुआ है। तो बच्चों अब बताइए जी के बाद क्या आता है? जी के बाद आता है एच। क्या आता है जी के बाद? जी के बाद आता है एच। तो आइए अब हम लोग एच में कौन से कलर को करते हैं? एच में हम लोग पैरेट ग्रीन कलर को करते हैं। एच मीन्स क्या होता है? एच मीन्स होता है हेन। हेन मीन्स होता है मुर्गी। क्या होता है हेन मीन्स? हेन मीन्स होता है मुर्गी। तो देखिए एच में हमारा कौन सा कलर फिल हुआ है? एच में हमारा पैरेट ग्रीन कलर फिल हुआ है। एच के बाद क्या आता है? एच के बाद आता है आई। और ये कौन सा कलर है? येलो कलर है। आई मीन्स क्या होता है? आई मीन्स होता है आइसक्रीम। तो देखिए आई में हमारा येलो कलर फिल हो गया। तो बच्चों आप लोग भी ऐसे ही अपने घरों में ट्राई करिए और आगे बढ़िए पढ़ के। ओके बच्चों।